जय हिंद everyone, I welcome you all to Awakening Classes. So supervisor exam की प्रिपरेशन हम कर रहे थे। जनरल साइंस वाला पोर्शन मैंने आपको सारा पढ़ा दिया हुआ है। वैक्सीनेशन इम्यूनाइजेशन वाला टॉपिक रहता था, वो भी मैंने with the help of MCQs आपको कवर करवा दिया। आज हम जनरल साइंस का मैराथन सेशन करेंगे। जितने भी टॉपिक आपके सिलेबस में मेंशन है जनरल साइंस के, उनके सभी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने यहाँ पर इंक्लूड करें। नियर अबाउट थर्टी क्वेश्चन है। मैराथन सेशन इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इसके साथ मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी प्रोवाइड करूंगा और आपको मैं बताऊंगा भी कि ये चीज़ें हमने कहां पर पहले भी पढ़ी और इनमें से कुछ क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे भी गए। और सेशन के एंड होते होते आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव आपके लिए मैं लेके आ रहा हूं जो आपको बहुत हेल्प करेगा एग्जाम में जाने से पहले, एक कॉन्फिडेंस बिल्ड करेगा, एक आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट करेगा। तो at the end of the session वो भी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो बिना टाइम वेस्ट के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखो, एक मैं एक इस जो लेक्चर है इसकी एक पहले सबसे पहले एक मैं रूल आपको बता देता हूँ। थर्टी क्वेश्चन है, आपने डायरेक्ट एक्सप्लेनेशन को नहीं सुनना है। फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर वन में आपको क्वेश्चन जब पढ़ूंगा आपने वीडियो को पॉज करना है, क्वेश्चन नंबर वन का खुद आंसर करना है, उसके बाद मेरी एक्सप्लेनेशन सुननी है, नहीं तो कोई बेनिफिट नहीं है। ये इस तरह से होना चाहिए कि आपका एमसीक्यू भी और एक तरह का आपका टेस्ट भी हो रहा है, दोनों चीजें यहाँ पर होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद at the end of the session आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि आपके थर्टी में से कितने क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं, तो ये भी आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। So the very first question is, which of the following is the main source for emission of chlorofluorocarbon? तो CFCs जिसको क्लोरोफ्लोरोकार्बन कहते हैं, उनका एमिशन का मेन सोर्स क्या है, वो कहाँ से मेनली एमिट होते हैं, हमें बताना है। फॉरेस्ट फायर से, लाइटनिंग से, वॉल्केनोज से या रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशनर से, ठीक है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन मेनली कहाँ से एमिट होते हैं? देखो ये सारे तो आगे नेचुरल प्रोसेस, ठीक है, और ये जो है ये एंथ्रोपोजेनिक प्रोसेस है, मतलब जो हम रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशनर यूज करते हैं उनमें से सबसे ज़्यादा सी एफ सीज प्रोड्यूस होता है। इसका आंसर ऑप्शन डी है। अब यहाँ पर आपने इतना नहीं रुकना है। बेसिकली क्लोरोफ्लोरोकार्बन किससे रिलेटेड है? तो ओजोन लेयर डिप्लीशन से। किससे रिलेटेड है? ओजोन लेयर डिप्लीशन से, ठीक है, ओजोन लेयर डिप्लीशन से। सर ये क्या पढ़ा रहे हो, ओजोन लेयर है क्या? देखो पहली बात तो ओजोन क्या है इसको देखो। ऑक्सीजन के दो मॉलिक्यूल हैं, O2 जो हम कंज्यूम करते हैं, जो हमें चाहिए oxygen, that is O2। But अगर मैं एक और ऑक्सीजन डाल दूं तो O3 बन जाता है। O3 is known as ozone, ठीक है। अब देखो हमारे जो एटमॉस्फेयर है ना, उसमें नीचे है ट्रोपोस्फेयर, then है वो है स्ट्रेटोस्फेयर। तो ट्रोपोस्फेयर में अगर ओजोन पाई जाती है तो वो हमारे लिए बहुत हार्मफुल होती है, ठीक है। बट अगर ओजोन स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाती है तो वो हमारे लिए बहुत यूजफुल है। अब आप बोलोगे सर क्यों यूजफुल है? क्योंकि ये सन की जो रेडिएशंस आती है ना, उनमें जो अल्ट्रावायलेंट रेडिएशंस है उनको अर्थ में नहीं पहुंचने देती और हमें उनसे प्रोटेक्ट करती है, तो हमारे लिए गुड ओजोन है। गुड ओजोन क्यों है? जब वो स्ट्रेटोस्फेयर में पाई जाएगी क्योंकि हमें यूवी रेज से बचाएगी। इतना तो आपको समझ आ गया। अब होता क्या है? अब होता है 1985 में अंटार्कटिका में ये देखा जाता है कि ओजोन होल हो गया। क्या देखा जाता है? ओजोन होल, मतलब ये ओजोन लेयर जो स्ट्रेटोस्फेयर में थी ये टूट रही है। कब देखा गया? 1985 में। कहां पर देखा गया? अंटार्कटिका में देखा गया। ओजोन होल क्रिएट हो रहा है, मतलब ओजोन टूट रही है। ओजोन टूट रही है तो उसका नुकसान अल्ट्रावायलेट रेडिएशन नीचे पहुंचेगी। फिर देखा गया कि ये ओजोन होल किसकी वजह से हो रहा है? ओजोन होल मेनली क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की वजह से हो रहा है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन जब रिलीज होते हैं, चाहे वो एसीज में हो चाहे रेफ्रिजरेटर में, जब एटमॉस्फेयर में ऊपर पहुंचते हैं ना, ये क्या करते हैं? क्लोरीन और फ्लोरीन के फ्री रेडिकल्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से हमारी ओजोन लेयर जो है वो टूट रही है, जो हमारे लिए हार्मफुल हो सकता है क्योंकि यूवी रेज जो है वो अर्थ में पहुंचेगी। ठीक है, अब आप बोलोगे कि सर इतना कुछ क्यों बता रहे हो, एग्जाम में पूछा जाता है कि नहीं पूछा जाता है। देखो JKSSB ने एक बार ये क्वेश्चन भी पूछा था कि ये जो ओजोन होल ये जो ओजोन होल देखा गया है स्ट्रेटोस्फेयर में, सबसे पहली बार अंटार्कटिका में जो ओजोन होल क्रिएट हुआ है, इसको कौन से साइंटिस्ट ने डिस्कवर करा था? वो यूके के साइंटिस्ट थे, मतलब ब्रिटेन वगैरह के, यूएसए के साइंटिस्ट थे, रशिया के साइंटिस्ट थे। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया। तो वो कौन से साइंटिस्ट थे? यूके के। तो ये चीज़ भी याद कर लेना। ठीक है, अब देखो यहाँ तक ये आपको समझ आ गया कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन हमें क्यों खत्म करने हैं, क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन लेयर को तोड़ने का काम करते हैं। किसको तोड़ने का काम करते हैं? ओजोन लेयर का। बट ओजोन लेयर हमें चाहिए क्योंकि वो हमें हार्मफुल रेडिएशन से बचाती है। अब इस क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को खत्म करने के लिए दो कन्वेंशन आए हैं कि मतलब ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए दो कन्वेंशन। एक है वियना कन्वेंशन। वियना कन्वेंशन अगर पूछे एग्जाम में किससे रिलेटेड है, तो किससे रिलेटेड है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मतलब ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के रिलेटेड। एक है हमारे पास Montreal protocol, very important Montreal protocol, ये भी ओजोन लेयर डिप्लीशन के रिलेटेड ही है। ओजोन लेयर की डिप्रेशन को रोकने के लिए क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को खत्म करने के लिए हमने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल लाया था। ठीक है, ये सारी चीजें मैंने पढ़ाई हुई है आपको। अगर आप इन्वायरमेंट, इकोलॉजी एंड बायोडाइवर्सिटी वाली प्लेलिस्ट में जाओगे, ये सब पढ़ाया हुआ है, सारे प्रोटोकॉल, सारी चीजें पढ़ाई। अगर आप नए, और मैं आपको ये चीज बताऊं कि वहां पर आपको जाकर पढ़ना ऐसा नहीं है कि वो मुश्किल है, थ्योरी नहीं पढ़ाई, एमसीक्यूज वे में पढ़ाया, बट इन डेप्थ पढ़ाया हुआ है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, वीना कन्वेंशन का सब बताया, वो किसके साथ रिलेटेड है? ओजोन लेयर डिप्लीशन के साथ। अब मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में हमने बोलता है कि हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को खत्म करेंगे, इसकी जगह लाएंगे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, क्योंकि ये ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं करते थे। अब यहाँ पर एक और स्टोरी बिगन होती है। क्या होती है? हमने देखा कि जो हाइड्रोक्लोरोकार्बन्स है ना, ये ओजोन लेयर को डिप्लीट नहीं कर रहे, बट क्या करें? ग्लोबल वार्मिंग करें। क्या करें? Global warming. आपके सिलेबस में ग्लोबल वार्मिंग भी है, तो हमें क्लाइमेट चेंज है ना। तो अब हमें क्या, हमने देखा कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में तो सी एफ सीज को हमने एच एफ सीज के साथ रिप्लेस कर दिया, but H F Cs global warming करे, तो इनको भी खत्म करने के लिए हमने एक और प्रोटोकॉल लाया बाद में, उसको क्या लगा बोलते हैं? किगाली एग्रीमेंट। क्या बोलते हैं? Kigali agreement. तो कंफ्यूज नहीं होना, अगर एग्जाम में पूछा जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किसके रिलेटेड है, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को फेज आउट करने के लिए। अगर पूछे किगाली एग्रीमेंट किसके लिए है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को फेज आउट करने के लिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन लेयर को तोड़ते थे, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन ग्लोबल वार्मिंग कॉज करते थे। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। I hope this is clear to you. तो ये क्वेश्चन आपको समझ आएगा, इससे रिलेटेड चीजें भी हमने देख ली। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पेशेंस बना के रखना, इस सेशन के बाद ना जब सेशन कंप्लीट हो जाएगा आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस होगा कि मुझे कुछ आता है, साइंस का कुछ आता है। इसी तरह बाकी सब्जेक्ट्स के भी मैं सेशंस लाऊंगा, मैराथन, एक सेशन दो सेशन हर टॉपिक पे। जैसे इस साइंस के रिलेटेड एक और मैराथन सेशन लाऊंगा अभी मैं एग्जाम से पहले, दो सेशन, जैसे आज एक, एक और सेशन लाऊंगा, तो आपको वहां पर चेक करना है। और बाकी तो मॉक टेस्ट आप दोगे, उसका भी शेड्यूल मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा कल तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। द जेटिना होल प्रोजेक्ट, एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम जेटिनोल होल प्रोजेक्ट है, विच वाज फ्रीक्वेंटली न्यूज में होता है ड्यू टू इन्वायरमेंटल इश्यूज की वजह से। ये एम्बिशियस प्रोजेक्ट है किस गवर्नमेंट का, कि किस गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट है जेटिनोल प्रोजेक्ट, हमें बताना है। जेटिना होल प्रोजेक्ट महाराष्ट्र का है, तेलंगाना का है, कर्नाटका या आंध्र प्रदेश का। तो पहली बात इसका आंसर आप खुद मार्क करो, इसका आंसर है कर्नाटका। देखो होता क्या है बेसिकली, ये एक रेटानोल रीजन की बात हो रही है। ये एक रेटानोल क्या है, एक रीजन है, एक एरिया है, कहाँ पर, कर्नाटका में। देखो वहां पर क्या है, एक रिवर है नेत्रावती रिवर। स्टोरी समझो ना, ये न्यूज में क्यों है, एक नेत्रावती रिवर है, ठीक है। नेत्रावती रिवर पे गवर्नमेंट क्या कर रही है, आठ डैम्स, कर्नाटका गवर्नमेंट आठ डैम नेत्रावती रिवर पे बनाने जा रही है। क्यों बनाने जा रही है, इसकी वजह से क्या, जो साउथ में डिस्ट्रिक्ट है ना कर्नाटका की, जो साउथ वाली डिस्ट्रिक्ट्स हैं कर्नाटका में, जो नीचे वाली डिस्ट्रिक्ट्स है ना, ये साउथ वाली डिस्ट्रिक्ट, इनको पानी ताकि मिले, इसमें नेत्रावती रिवर पे आठ डैम बनाने जा रही है कर्नाटका की गवर्नमेंट। अब इस रीजन को बोला जाता है जेटिन, जेटिना होल रीजन। अब हो क्या रहा है, ये जो जेटिना होल वाला रीजन है ना, इसमें बहुत ज़्यादा स्पीशीज़ हैं प्लांट्स की, एनिमल्स की। अगर डैम वहाँ पर बनेंगे इतने तो उनकी लाइफ को इम्पैक्ट होगा, तो मैरीन लाइफ, जो एक्वेटिक लाइफ है, प्लस जो बायोडाइवर्सिटी है वहाँ की, वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी। इसलिए उसके लिए ये बेसिकली ये अगेंस्ट, उसके गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोला जाए कि ये प्रोजेक्ट वहाँ पर नहीं होना चाहिए, इसलिए ये न्यूज़ में चल रहा है। तो इसी चीज़ें आपको पता हो, जैसे साइलेंट, अब कुछ मैं आपको पूछता हूँ, ये मैंने पढ़ाया हुआ है, silent valley project, silent valley project, इसके अगेंस्ट भी बहुत ज़्यादा, ये भी साउथ का, इसके अगेंस्ट भी बहुत ज़्यादा चला था, तो इस, इसको भी आपको पता होना चाहिए। फिर जो हमारे उत्तराखंड में चला था, उत्तराखंड में भी चला था, चिपको आंदोलन था, अपिको मूवमेंट थी, ये सारी मूवमेंट इन्वायरमेंट रिलेटेड है, इन्वायरमेंट इश्यूज में मैंने पढ़ाया हुआ, आपके सिलेबस में ही मेंशन है, तो ये भी एक बार एग्जाम में देख के जाना। इस सेशन में आपको ये भी बताऊंगा कि क्या क्या साथ वाली चीज़ें पढ़नी है। स्पून फीडिंग मत किया करो, एक जगह पर डिपेंड मत रहा करो, खुद भी गूगल सर्च करा करो, गूगल को अच्छे वे में यूज़ किया करो, ठीक है। सिर्फ इंस्टाग्राम में फोटो अपलोड करने के लिए यूज़ नहीं करना है, जोक्स अपार्ट, ठीक है। तो जेटिना होल हमें समझ आ गया प्रोजेक्ट, ये वेस्टर्न घाट का एरिया कर्नाटका वाला, यहाँ पर क्या है, एक नेत्रावती रिवर है, वहाँ पर आठ डैम बनाए जा रहे हैं, बट वहाँ से बायोडाइवर्सिटी पे इंपैक्ट होगा, इसलिए उसके लिए प्रोटेस्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Natural ecosystem is always dependent on, natural ecosystem, जो नेचुरल इकोसिस्टम है हमारा, वो किस पे डिपेंड होता है?
Solar energy, tidal, nuclear energy या बायोमास एनर्जी। देखो यार ये जो टाइडल एनर्जी ये तो हम बनाते हैं यार, ये आर्टिफिशियल इकोसिस्टम का पार्ट है। टाइडल एनर्जी तो मतलब हम यूज हार्नेस करते हैं ना, न्यूक्लियर एनर्जी को भी हम हार्नेस करते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी में भी हम न्यूक्लियर फिशन करवा के एनर्जी हार्नेस करते हैं। बायोमास एनर्जी भी आर्टिफिशियल इकोसिस्टम का पार्ट है क्योंकि हम ही कोडंग वगैरह से बायोमास एनर्जी बनाते हैं, बायोगैस वगैरह। सोलर एनर्जी जो है वो नेचुरल इकोसिस्टम का पार्ट है। देखो कहने का मतलब है कि देखो सोलर एनर्जी प्लांट्स हैं, प्लांट्स को आप थोड़ी बोलते हो कि आप हार्नेस करो सोलर एनर्जी लो और खाना बनाओ, नहीं, प्लांट्स खुद ब खुद सोलर एनर्जी लेते हैं और फोटोसिंथेसिस के थ्रू खाना बनाते हैं। ये तीनों जो है मैन मेड द्वारा एक्सेस किया जाता है, बट ये नेचुरल इकोसिस्टम में हमारी सोलर एनर्जी होती है। ये तो सिंपल क्वेश्चन था, ये आप सबको आता ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। The region which shows maximum biodiversity, ऐसा रीजन जो मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी शो करता है, rich in new species and endemic form is known as. वो रीजन जहां पर सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी होती है, नई स्पीशीज़ भी होती है और एंडेमिक स्पीशीज, एंडेमिक स्पीशीज होती है जो स्पीशीज सिर्फ उसी एरिया में पाई जाती है। फॉर एग्जांपल हैंगुल, ये जो हिमालयन रीजन है जम्मू कश्मीर वाला, यहाँ पर पाया जाता है, तो इधर का एंडेमिक है। तो वो रीजन जहाँ पर मैक्सिमम बायोडाइवर्सिटी जो रिच है न्यू स्पीशीज और एंडेमिक फॉर्म में वो पाई जाती है, ऐसे रीजन को क्या बोलते हैं? वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, हॉटस्पॉट या नॉर्दर्न घाट। देखो ऐसी रीजन्स को बोल जाते हैं हॉटस्पॉट, इसको बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। क्या बोला जाता है? Biodiversity hotspot. Biodiversity hotspot वो रीजन होते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा एंडेमिक स्पीशीज पाई जाती हैं, वहां की रीजनल स्पीशीज और वहां पर उनको थ्रेट भी होता है। ये दो कंडीशन होती है बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। पहली बात तो एंडेमिक स्पीशीज पाई जानी चाहिए और दूसरी बात उनको थ्रेट भी हो तो उसको हम बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट डिक्लेयर कर देते हैं। आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्या है कि कितने बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है वर्ल्ड में, अगर आपको कोई पूछे टोटल 36 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। इंडिया में कितने, इंडिया में कितने बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट आ जाते हैं? 4। तो इंडिया में कितने बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है? 4, आपने याद रखना। सबसे पहला वेस्टर्न घाट, ये नाम याद कर लो, आपको एग्जाम में पूछा जाता है। वेस्टर्न घाट बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है एक, दूसरा हिमालय वाला रीजन ना, हिमालय वाला रीजन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। तीसरा इंडो बर्मा रीजन, इंडिया और म्यांमार वाला जो रीजन है इंडो बर्मा रीजन, ये भी क्या है, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। और fourth one is Sundaland. Sundaland क्या आता है, ये साउथ ईस्ट एशिया वाला, इंडिया का निकोबार वाला पार्ट और साउथ ईस्ट एशिया में जैसे सिंगापुर हो गया, ये थाईलैंड, इंडोनेशिया, ये सारे सुंडालैंड का पार्ट है। ठीक है, हमें समझ नहीं आ रहा है सर, कुछ वापस बताओ। देखो ये हमारा प्यारा भारत का अगर मैं मैप ड्रा करूँ, ये वेस्टर्न घाट वाला एरिया है, ठीक है, ये वेस्टर्न घाट वाला, ये वेस्टर्न मैप चलो ऐसा बना लेते हैं अभी के लिए, फिलहाल इसको समझ लो। ये वेस्टर्न घाट वाला आ गया, ये भी है हमारा पार्ट। उसके बाद ये जो इंडो बर्मा रीजन है ये भी पार्ट है, ये हिमालयन बेल्ट भी है, और ये जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है, इवन निकोबार वाला पार्ट, ये सारा सुंडालैंड का पार्ट है। ये चारों ही बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट आते हैं इंडिया में। टोटल वर्ल्ड में कितने? 36। सर हमें समझ आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number 5, which toxic matter is released after burning plastic. जब आप प्लास्टिक को जलाते हो तो कौन सा टॉक्सिक मैटर निकलता है? टॉक्सिक मैटर बताना है, टॉक्सिक मैटर। ऐसे कोई भी चीज जलाओगे तो कार्बन डाइऑक्साइड तो निकलेगी, और हमें टॉक्सिक बताना है। कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड कर दो, क्योंकि नाइट्रोजन टॉक्सिक नहीं होता। Nitrogen oxide, polychlorinated biphenyls, particulate matter. तो इनमें से कौन सा टॉक्सिक जो मैटर है वो निकलता है जब हम बर्न करते हैं प्लास्टिक को? इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताओगे।
ठीक है, आप भी तो करोगे ना कुछ ना कुछ, तो कमेंट सेक्शन में आप इसका मुझे आंसर बताओगे कि कौन सा टॉक्सिक मैटर रिलीज होता है जब हम बर्न करते हैं प्लास्टिक को। Moving to next question, question number six पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है? Excessive bleeding during an injury. जब आपको एक इंजरी हो जाती है, देखो अब मैं वो सिंपल क्वेश्चन नहीं पूछूंगा ना इस विटामिन को क्या बोलते हैं, क्योंकि वो तो ऑलरेडी आपको पढ़ा है और बहुत सारे एमसीक्यूज में मैंने बताया भी हुआ है। अब सेम सेम रिपीट करूंगा तो आप भी बोलोगे सर एक जैसे क्वेश्चन ले आते हैं, तो थोड़ा क्वेश्चन में भी वेरिएशन रखा है मैंने। इससे मैं ये आपको रिकमेंड ज़रूर करूंगा कि जो मैंने इससे पहले एमसीक्यू सेशंस डाले हुए हैं उनको ज़रूर देख लेना। मैंने टेलीग्राम पे आपको एक दिन पहले का दो दिन से नोटिफाई करा हुआ है ना कि साइंस पूरी रिवाइज कर लो। इसी तरह मैं आपको दूसरा सब्जेक्ट भी नोटिफाई करूंगा, जितने टाइम में नोटिफाई करूंगा उतने टाइम में आपने उसको रेडी करना है, ताकि मैं मैराथन सेशन लाऊं तो आपने पहले पढ़ा हो और आके आप रिवाइज करो। ऐसे ही आ जाओगे डायरेक्टली यहाँ पर तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, अगर पढ़ के आओगे तो कॉन्फिडेंस भी आएगा। तो इसलिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन ज्वाइन कर लेना जरूर। तो एक्सेसिव ब्लीडिंग जो होती है एक इंजरी के टाइम में, वो किसकी डेफिशिएंसी की वजह से होती है? जब आपको लग जाती है तो एक्सेस में ब्लीडिंग होती है, वो किसकी वजह से होती है? विटामिन ए की वजह से, विटामिन बी, विटामिन के या विटामिन ई। देखो यार सिंपल है, ब्लड क्लॉटिंग वाली विटामिन है कौन सी है? विटामिन के है ना यार। विटामिन के को फाइलोक्यूनोन भी कहते हैं ना, फाइलोक्यूनोन किसका नाम है? विटामिन के का। अब नाम कैसे याद करना, ये पढ़ाया हुआ है, रेस टू फाइट करके ट्रिक से बताया था। ट्रेन पुल पर चली बहुत फास्ट, इससे विटामिन बी की सारी वालों को याद करवाया था, तो वो विटामिन वाली वीडियो देख लेना। तो विटामिन के फाइलोक्विनोन जो है basically vitamin K is responsible for making blood clotting के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ब्लड में क्लॉट्स बन जाते हैं, ब्लड लॉस नहीं होता। और अगर विटामिन के की डेफिशिएंसी हो जाती है तो आपका ब्लड लॉस हो जाता है, ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग नहीं होती है। तो ये चीज़ याद रखना, ब्लड क्लॉट नहीं बनेगा तो एक्सेस में ब्लीडिंग हो जाएगी। Vitamin A, sir vitamin A का नाम बता दो। विटामिन ए का नाम रेटिनोल, ट्रिक अभी नहीं बताऊंगा, ट्रिक वहां पर देख लो। विटामिन ए का नाम रेटिनोल। विटामिन ई का नाम क्या था? टोकोफिरोल। क्या नाम था? टोकोफिरोल। यहाँ पे बता देता हूँ, ए रेटिनोल, बी की तो बहुत टाइप है, B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven, B nine, B twelve, ये सारी बी की फर्दर है, ठीक है। बी को छोड़ के कौन सी है? विटामिन ए जिसका नाम है रेटिनोल, विटामिन के का नाम है फाइलोक्विनोन, विटामिन ई का नाम है टोकोफिरोल, और विटामिन कौन सी रहेगी? विटामिन सी का नहीं बताया ना, विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी का नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, ये भी याद रख लेना। विटामिन ई भी हमने बता दिया, टोकोफेरोल। एक और चीज यहाँ पर विटामिन की क्या याद रखनी है आपने, इनमें से कौन सी विटामिन है एग्जाम में पूछा है दो फैट सॉल्युबल है, तो विटामिन बी एंड सी जो है ये वाटर सॉल्युबल है, वाटर सॉल्युबल है मतलब ये पानी में सॉल्युबल हो जाती हैं, ठीक है। और विटामिन जो कीड़ा बची ना, के ई डी ए, ये जो चार बच गई ना बाकी ए डी ई के, ये सारी फैट सॉल्युबल है। तो ये एग्जाम में पूछता है, तो याद करने का तरीका कीड़ा से याद कर लो फैट सॉल्युबल, तो बाकी विटामिन बी और सी जो है ये दोनों वाटर सॉल्युबल विटामिन हैं, ठीक है। I hope this is also clear to you. यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होती। ए को रेटिनोल बोलते हैं यार, सी को एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, डी को कैल्सीफेरोल बोलते हैं, ई को टोकोफेरोल बोलते हैं, ठीक है। बी की भी फर्दर टाइप्स हैं वो भी बता ही देता हूँ, वैसे लिख लो अगर नहीं लिख रहा है, बट इसके लिए ट्रिक जरूर देख लेना, अदरवाइज आपको याद नहीं रहेगी।
जैसे विटामिन बी के अंदर आते हैं B one, vitamin B one का दूसरा नाम है थायामिन, क्या नाम है? थायामिन। विटामिन बी टू का राइबोफ्लेविन, ठीक है, इसके इसके लिए मैं ट्रिक बताई थी, ट्रेन पुल पर चली बहुत फास्ट, ठीक है। तो विटामिन बी टू का राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का नायासिन, विटामिन बी थ्री का नाम क्या है? नायासिन, ठीक है, बी थ्री का नाम नायासिन। बी फाइव का पेंटोथेनिक एसिड, बी फाइव का पेंटोथेनिक एसिड, बी सिक्स का pyridoxine, pyridoxine, B seven is biotin, very important exam में पूछी जाती है, B seven biotin, B nine folic acid और बी ट्वेल्व पूछी जाती है साइनोकोबालामिन, ट्वेल्व भी पूछी जाती है एग्जाम में cyanocobalamin. B one thiamine, B seven biotin, B twelve cobalamin, ये तो रट लो, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। विटामिन वाला लेक्चर देख लेना यार, सिलेबस में मेंशन हो ना हो, विटामिन JKSSB का फेवरेट है, पूछ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number seven, Alzheimer's and osteoporosis are examples of. Alzheimer disease का नाम है, ऑस्टियोपोरोसिस ये भी डिसीज का नाम है। ये कौन सी डिसीज है? ये कम्युनिकेबल डिसीज है, डीजनरेटिव डिसीज है, नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है या नन ऑफ the above? कौन सी डिसीज है अल्जाइमर है, ऑस्टियोपोरोसिस? अब आप बोलोगे सिलेबस में कम्युनिकेबल है, नॉन कम्युनिकेबल डिसीज था तो इसी पे मार्क कर दे, नहीं, इसका आंसर ऑप्शन बी है डीजनरेटिव डिसीज। डीजनरेटिव डिसीजेज वो डिसीज होती हैं जैसे एज एज बढ़ती है ना, जैसे धीरे धीरे उसकी वजह से जो कमजोरी पड़ती है बॉडी में, तो उसकी वजह से जो डिसीज होती है एज की वजह से बॉडी में जो डिफरेंट फंक्शन है वो डीजनरेट हो जाते हैं बॉडी पार्ट्स, उसकी वजह से डिसीज होती है, that are known as degenerative disease. Communicable तो आपको पता है एक पर्सन दूसरे पर्सन में चल जाती है, जैसे viral disease, corona virus is communicable disease. Non communicable disease वो होती है जो एक पर्सन से दूसरे में, एक पर्सन या कोई भी इंडिविजुअल से कम्युनिकेट नहीं होती है, that are non communicable. For example diabetes, अगर किसी एक पर्सन को डायबिटीज है या हाई ब्लड हम प्रेशर है तो वो एक से दूसरे में नहीं जाता, these are non communicable disease. Degenerative मैंने आपको बता दी। अल्जाइमर डिसीज पता क्या होती है? याद नहीं भूल जाती है एज के साथ, गजनी मतलब काइंड ऑफ, मतलब एज के साथ जब आपको याद भूलना शुरू हो जाती है तो वो अल्जाइमर डिसीज कहलाता है। ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है, एज के साथ आपकी बोन्स वीक होना शुरू हो जाती है, कैल्शियम की कमी हो जाती है, बोन्स वीक हो जाती है एज के साथ, उसको बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। ये दोनों ही डीजनरेटिव डिसीजेज में आ जाती हैं, ठीक है। I hope this is clear to you. Moving towards question number eight, amoxicillin, doxycycline, azithromycin and penicillin are some example of. देखो ये चार जो हैं ये किसकी एग्जांपल्स हैं, जिसमें जो बायो के बच्चे हैं उनको तो पता ही होना चाहिए, और आपने भी सुना होगा यार एमोक्सिलिन की टेबलेट होती है, एजिथ्रोमाइसिन तो सुना ही होगा यार, इन्फेक्शन वगैरह हो जाए, एलर्जी वगैरह तो एजिथ्रोमाइसिन लेते हैं। पेंसिलिन के इंजेक्शन ये भी सुना होगा आपने, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए। ये क्या है बेसिकली, ये सारी क्या है, ये टेबलेट्स हैं, किस क्या टेबलेट्स होती हैं, ये बैक्टीरियाज हैं, पैथोजन, भाई बैक्टीरिया को मारने के लिए तो हैं, पैथोजन से एंटीबायोटिक्स है, वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन ये नहीं है, हमने वैक्सीन वाले लेक्चर में ये नहीं पढ़ा है। तो ये सारे क्या है, ये सारे एंटीबायोटिक्स हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक्स क्या है, फॉर एग्जाम्पल आपकी बॉडी में कोई पैथोजन चला गया, कोई बैक्टीरिया चला गया, वैक्सीन और एंटीबायोटिक्स का फर्क देख लो। एंटीबायोटिक्स हम बाद में लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरी बॉडी में कोई बैक्टीरिया चला गया है, अब मैं उसको खत्म करने के लिए एंटीबायोटिक लूंगा। वैक्सीन पहले ली जाती है, वैक्सीन प्रिवेंशन के काम में आती है, पहले ही ले ली जाती है। एंटीबायोटिक्स क्योर के काम में आती है, ट्रीटमेंट के काम में आती है। ये चीज़ भी याद रखना, ये स्मॉल स्मॉल डिफरेंसेस आपको पता होने चाहिए। और पेपर में दिमाग खोल के बैठना ना तो फिर ये डिफरेंसेस भी आपको याद आएंगे। तो एंटीबायोटिक्स है ये सारी एक्सटर्नल एजेंट, कोई भी बैक्टीरिया पैथोजन आए तो उसके अगेंस्ट लड़ने में हेल्प करती है। जैसे एजिथ्रोमाइसिन कोल्ड हो गया, इवन जो हमारी जो एसटीडीज होती हैं उनके रिलेटेड भी, ठीक है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज वाले, उनको भी कभी कभी किल करने में हेल्प करती हैं हमारी एजिथ्रोमाइसिन। क्योंकि पेनिसिलिन जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करने में हेल्प करती है, इतना इन डेप्थ नहीं पूछेगा बट आपको पता होना चाहिए ये सारी एंटीबायोटिक्स की एग्जाम्पल है और एंटीबायोटिक्स और वैक्सीन का डिफरेंस आपको पता होनी चाहिए। Moving towards question number nine, how is H I V transmitted? Human immuno deficiency virus. H I V के फुल फॉर्म वायरसेस में पढ़ाया था, ह्यूमन अमीनो डेफिशिएंसी वायरस, एक ऐसा वायरस जिसकी वजह से ह्यूमन की इम्यूनिटी वीक हो जाती है, उसको बोलते हैं एचआईवी वायरस। ये कैसे ट्रांसमिट होता है? When infected bodily fluids enter the blood stream of another person. अगर एक इन्फेक्टेड बॉडी का फ्लूइड, फॉर एग्जांपल किसी की बॉडी इन्फेक्ट है, उसमें एचआईवी है और वो किसी दूसरे के ब्लड स्ट्रीम में चला जाता है तो उसको एचआईवी होगा। थ्रू टचिंग, किसी को हाथ लगाने से एचआईवी हो जाता है। Through sharing needles, needles share करने में हो जाता है एचआईवी, या ए और सी इसका आंसर है। सिंपल क्वेश्चन था यार, इसका आंसर है option D, both A and C. देखो एचआईवी वायरस जो है ना, वो जब भी किसी दो पर्सन का ब्लड कंटेक्ट में आ जाएगा ना, किसी भी तरह से इन्फेक्टेड पर्सन और ठीक पर्सन का ब्लड कंटेक्ट में आ गया तो एचआईवी हो जाएगा। टचिंग से एचआईवी वगैरह नहीं होता है, ठीक है, टचिंग किसिंग इन चीज़ों से एचआईवी नहीं होता है। जब भी एक इन्फेक्टेड बॉडी का ब्लड दूसरी इन्फेक्टेड, दूसरी जो नॉन इन्फेक्टेड बॉडी है उसके कंटेक्ट में आएगा तो एचआईवी हो जाएगा। अब फॉर एग्जांपल एक नीडल है, नीडल से कैसे होता है, एक इंजेक्शन लगा किसी एक पर्सन को, उसमें एचआईवी था तो वो उसको धोया नहीं गया, स्टेरिलाइज नहीं करा गया, अच्छे से स्टेरिलाइज नहीं किया गया, दूसरे पर्सन को दे दिया गया, तो उसका जो वायरस है वो वहां से उसके पर्सन के दूसरे पर्सन के ब्लड में चल जाएगा, तो उसको भी एचआईवी वायरस एंटर कर जाएगा। अब एचआईवी वायरस से डिजीज कौन सी होती है, तो एचआईवी वायरस से एड्स होता है। एड्स की फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। AIDS is acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome, ठीक है, that is known as AIDS. तो ये चीज़ें आपको पता है। एड्स की कोई भी वैक्सीन नहीं है, ठीक है, इसके ट्रीटमेंट डिफरेंट पर्पसेज हैं बट इसमें कोई भी वैक्सीन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which are the following is a communicable disease. इनमें से कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज है जो ट्रांसफर हो जाती है एक एक animal to animal, animal to person, जो भी है जो ट्रांसफरेबल होती है, that are known as communicable diseases. इनमें से कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज है? मलेरिया, डायबिटीज, क्वाशियोरकर या हाइपरटेंशन। तो इनमें से कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज है? देखो डायबिटीज तो नहीं है यार, ये आप सबको पता है।
डायबिटीज़, आजकल हर पर्सन को डायबिटीज़ शुगर की प्रॉब्लम है, बट वो एक कम्युनिकेबल डिसीज नहीं है। हाइपरटेंशन, टेंशन कब से ट्रांसफर होने लगी, ठीक है, अब ज़्यादा नहीं दोस्तों वो अलग चीज़ है, बट कम्युनिकेबल डिसीज हाइपरटेंशन नहीं है। क्वाशियोरकर ये है क्या है, पहले आपको यही नहीं पता, जब मैंने देखा था मुझे भी नहीं पता था, सच बोल तो क्वाशियोरकर है क्या डिसीज है, इसलिए मैंने यहाँ पे डाल दिया ऑप्शन कि मैं आपको समझा पाऊँ। क्वाशियोरकर एक तरह की माल न्यूट्रिशन है, क्योंकि आप पढ़ रहे हो न्यूट्रिशन, आपने स्पेशलाइजेशन पढ़ी है तो आपके सिलेबस में न्यूट्रिशन वगैरह टॉपिक रिलेटेड है, तो ये भी एक तरह का माल न्यूट्रिशन है। माल न्यूट्रिशन मतलब एडिक्वेट न्यूट्रिशन जब आपकी बॉडी को नहीं मिलते, that is known as malnutrition. जब आ, ऐसी माल न्यूट्रिशन जो किस वजह से प्रोड्यूस हो, जब आपकी बॉडी को एडिक्वेट प्रोटीन नहीं मिलती है, इनएडिक्वेट प्रोटीन की वजह से, मतलब आपकी बॉडी को एग्जैक्ट क्वांटिटी में या अच्छी क्वांटिटी में जब प्रोटीन नहीं मिलती है तो उसकी वजह से जो माल न्यूट्रिशन होती है that that is known as kwashiorkor. तो क्या ये कम्युनिकेबल डिसीज हो सकती है? नहीं। तो इसका आंसर है basically malaria. Malaria is a kind of communicable disease. अब मलेरिया कॉज कौन करता है? देखो दो चीज़ें होती हैं कम्युनिकेबल डिसीज, एक तो कैरियर होता है जो उठा के लेके जाता है, एक होता है पैथोजन। पैथोजन होता है जो कॉज करता है, पैथोजन कोई बैक्टीरिया हो सकता है, कोई वायरस हो सकता है जो डिसीज कॉज करता है। कैरियर होता है जो उसको उठा के लेके चलता है। फॉर एग्जाम्पल मच्छर एक कैरियर है जो पैथोजन को उठाता है और उस एनिमल या ह्यूमन बीइंग की बॉडी में डाल देता है, तो उसको मलेरिया या मलेरिया डेंगू हो जाता है, ठीक है। अब अगर बात करें मलेरिया की, तो मलेरिया को कैरियर कौन, देखो कैरियर फीमेल ही है, याद रखना, फीमेल मॉस्किटो ही कैरियर का काम करता है। तो कौन सी फीमेल मॉस्किटो है जो मलेरिया को कैरी करती है? That is known है फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो। तो कौन सी है? फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो, ये कैरी करती है मलेरिया के पैथोजन को। तो मलेरिया का पैथोजन है कौन सा है, तो पूछ सकता है आपको, उसका नाम है प्लाज्मोडियम। क्या नाम है? प्लाज्मोडियम। छह तरह के प्लाज्मोडियम होते हैं, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट होता है प्लाज्मोडियम मलेरिया। ऐसे वाइवैक्स भी होता है, बट प्लाज्मोडियम मलेरिया जो है ना वो इंपॉर्टेंट है, वो कॉज करता है क्या? Malaria, Plasmodium malaria. तो प्लाज्मोडियम कॉज करता है, ये वर्ड याद रखना। प्लाज्मोडियम के छह टाइप्स होते हैं आगे, सभी मलेरिया कॉज करते हैं, बट मोस्टली जो कॉज करता है that is known as Plasmodium malaria. और कैरी कौन करती है? Female Anopheles mosquito. इसी तरह डेंगू की बात करें तो डेंगू जो है वो फीमेल एडिस मॉस्किटो जो है वो कैरी करती है। I hope this is clear to you. बाकी भी मैंने आपको बता दी इनमें से कम्युनिकेबल डिसीजेज कौन सी हैं, कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल डिसीज पूरा लेक्चर पढ़ा हुआ है यार, ये सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ाई हुई हैं। अगर आप जाके देखोगे तो आपको समझ आएगा, जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑलमोस्ट हमने कवर एमसीक्यूज में किए होते हैं, एमसीक्यूज में नहीं भी किए होते हैं तो साथ के एक्सप्लेनेशन में उनको हमें कवर किया होता है। I hope this is clear to you, यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, which of the following is not a communicable disease. इनमें से कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज नहीं है? देखो ये क्वेश्चन तो अब आपको आना चाहिए ना, मैंने अभी आपको ऑलरेडी बता दिया। चिकन पॉक्स भाई वायरल डिसीज है, खतरनाक। ट्यूबरक्लोसिस, ट्यूबरक्लोसिस वायरल डिसीज है नहीं, बैक्टीरियल डिसीज है। ये मैंने वहां पर उस लेक्चर में आपको विद ट्रिक पढ़ाया था, बैक्टीरियल कैसे याद रखनी है। जैसे एक मैंने आपको ट्रिक बताई थी, मुझे अभी भी याद आ रहा है, बहुत पुराना लेक्चर, बट कल टीटी ने सबको पकड़ा विदाउट टिकट।
वहां से मैंने आपको वायरल डिसीजेज याद करवाई थी, ठीक है। कल टीटी ने सबको पकड़ा विदाउट टिकट, तो वहां से मैंने आपको याद करवाई हुई ये सारी, वहां से याद कर लो, ठीक है, उस वीडियो को देख लेना। डायबिटीज या कॉलरा, तो कौन सी कम्युनिकेबल डिसीज नहीं है भाई? डायबिटीज एक कम्युनिकेबल डिसीज नहीं है, ये चीज़ हमने देखी और डायबिटीज़ का वैक्सीन भी स्टार्ट हो चुके हैं, ये भी मैंने आपको वैक्सीन वाले टॉपिक में पढ़ाया था। अब एग्जाम में ये भी पूछ सकता है भाई चिकन पॉक्स की हम बात करें, ये कौन सी डिसीज है? तो वायरल डिसीज है। चिकन पॉक्स एक वायरल डिसीज है। कौन सा वायरस कॉज करता है? वरिसिला जोस्टर, वरिसिला जोस्टर कॉज करता है, ठीक है। पहली वैक्सीन किसके लिए बनी थी? स्मॉल पॉक्स के लिए। एडवर्ड जेनर ने बनाई थी ना स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन। तो ये दोनों चिकन पॉक्स स्मॉल पॉक्स मिलते हैं आपस में। ये भी एक वायरल डिसीज है, वायरस कॉज करता है, वायरल डिसीज है, वायरस कॉज करता है। कौन सा वायरस कॉज करता है पूछ सकता है एग्जाम में, वेरियोला वायरस। कौन कॉज करता है? Variola virus. इतनी बार रिपीट करवा दूंगा आपको चीजें कि आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे। आप जब एग्जाम में बैठोगे ना तो आपको वर्ड्स याद आएंगे, ठीक है, कि ये बोला गया था, ये बोला गया था। एक दो बार लेक्चर देख लेना, क्लियर हो जाएगा सब कुछ। तो चिकन पॉक्स जो है वो कौन सा वायरस कॉज करता है? वरिसेला जोस्टर। और स्मॉल पॉक्स कौन सा वायरस कॉज करता है? वरियोला वायरस, ठीक है। टीबी की बात करें, टीबी कैसी डिसीज है? सर टीबी बैक्टीरियल डिसीज है। कौन सी डिजीज है? बैक्टीरियल डिजीज है। टीबी को वायरस से कंफ्यूज मत कर देना, ये लंग्स की इन्फेक्शन है तो कोरोना के साथ रिलेट करके इसको वायरस मत मार देना। टीबी एक बैक्टीरियल डिसीज है। कौन कॉज करता है? माइकोबैक्टीरियम, इसके नाम में ही है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जो है वो कॉज करता है टीबी। और आपको JKSSB ने रिसेंट एग्जाम में पूछा गया था ट्यूबरक्लोसिस की वैक्सीन कौन सी है, तो BCG vaccine, BCG vaccine, bacillus Calmette Guerin, ये किसकी वैक्सीन है? ट्यूबरक्लोसिस की वैक्सीन है। तो ये भी आप याद कर सकते हो, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये जो रिवाइज करवाया जाए ना आपको, ये सब इंपॉर्टेंट है, तो इसको ऐसे लाइटली मत लेना चीज़ों को, क्योंकि एग्जाम में ये जब आएगा ना वर्ड्स जो मैं बोल रहा हूँ, तो अगर फॉर एग्जाम्पल किसी ने सिर्फ एमसीक्यू लगाया और वो चला गया आगे, उसने एक्सप्लेनेशन नहीं सुनी है, तो उसका बहुत नुकसान हो रहा है। अगर ऐसा ही करना है आपने तो बहुत सारी जगहों में ऐसा पढ़ाया जा रहा है, एमसीक्यू तो आपको गूगल में सर्च करके भी मिल जाएंगे, बट ये एक्सप्लेनेशन जो है इसमें जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन उसका चीज़ों का लिंक बताया जाता है वो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट कॉलरा की बात करें, कॉलरा कौन कॉज करता है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, विब्रो कॉलरा, विब्रियो कॉलरा, इसके नाम में ही है तो इतना कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कॉलरा, ठीक है। Moving towards question number twelve, eleven question हमारे कवर हो गए। सर हमने थर्टी क्वेश्चन करने हैं, जब हमने लेक्चर स्टार्ट हुआ था सर आप तीस ही क्वेश्चन करवा रहे हो, इसको मैराथन क्यों बोल रहे हो, इसीलिए बोल रहा था क्योंकि तीस क्वेश्चन को पढ़ाने में टाइम लगेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे मूव करते हैं। Which vitamin in large amount harms the bone. देखो अभी तक आपने जो विटामिन पढ़ी हुई है वो पढ़ी हुई है विटामिन डी। ध्यान से सुनना इस चीज़ को, ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, आपने कंफ्यूज नहीं होना एग्जाम से पहले, इसलिए मैंने यहाँ पर कंफ्यूज कर दिया।
कौन सी विटामिन है जो आप ज़्यादा अमाउंट में लोगे तो वो आपकी बोन्स को हार्म करेगी? Vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. Large amount में ले रहे हो, एक तो ले ज़्यादा रहे हो और आपकी आपकी बोन्स को भी हार्म करिए, ऐसी कौन सी विटामिन आई? हमने तो सुना था सर जो विटामिन डी होती है ना वो हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करती है, इसलिए हम धूप में बैठ जाते हैं। अगर हमारी बॉडी में विटामिन डी की कमी हो जाए तो हमें रिकेट्स हो सकता है, हमारी बोन्स वीक हो जाएंगी। हमने तो ये सुना था, हमने ये तो कभी सुना ही नहीं कि जिस विटामिन को हम लार्ज अमाउंट में लेंगे तो विटामिन हमारी बोन्स कमज़ोर हो जाएंगी। ऐसी कौन सी विटामिन है? तो विटामिन सी। विटामिन सी अभी मैं आपको बड़े बुजुर्गों की बात से रिलेट करके समझा दूंगा तो आपको कभी नहीं भूलेगा। पहली तो आपने ये याद रखना है विटामिन डी से बोन स्ट्रांग होते हैं। मैं डी की बात कर रहा हूँ, डी की बात कर रहा हूँ। विटामिन डी से हमारी बोन स्ट्रांग होती हैं। अगर किसी बॉडी में विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो उसकी बॉडी में बोन्स वीक हो जाएंगी, जिस डिसीज को हम रिकेट बोलते हैं। इसका एक और नाम है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे, मैंने अपने उस लेक्चर में बताया था आपको। तो कुछ आप भी करोगे काम, जहां जहां क्वेश्चन दूंगा वीडियो पास करोगे, उस क्वेश्चन का आंसर लिखोगे, गूगल करके लिखोगे। अगर एग्जाम में आपको रिकेट नहीं दिखेगा तो दूसरा वो नाम दिखेगा, तब मेरे को ब्लेम मत करना, ठीक है। तो विटामिन डी जो है वो हमारी बॉडी में चाहिए, हमारी बोन्स को स्ट्रॉन्ग करता है, इसलिए हमें बोलते हैं कि धूप में बैठ जाया करो दस ग्यारह बजे तो विटामिन डी हमें मिलती है। विटामिन सी, अगर हम विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड जो किस में होती है, फॉर एग्जाम्पल खट्टी चीज़ों में, ऑरेंज वगैरह में होती है। विटामिन सी अगर हम ज़्यादा अमाउंट में ले लेते हैं तो हमारी बोन्स को वीक कर देती है। फॉर एग्जाम्पल नींबू पानी, बोलते हैं ना हमारे पुराने बुजुर्ग के गर्मियों में ज़्यादा नींबू पानी मत पिया करो, नींबू पानी मत पिया करो, नींबू पानी बारिशों के मौसम में मत पिया करो। इससे क्या होता है, बॉडी से जान निकलती है, हमारी बोन्स वीक हो जाती है, हमारी लेग्स की बोन्स वीक हो जाती हैं, हमारी कमर, किसी को कमर की प्रॉब्लम हो जाती है। तो ये सारी विटामिन सी के एक्सेस में लेने से प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इससे आप इस चीज़ को याद रख सकते हो, जो हमारे बड़े बुजुर्गों ने कहा है वो हमें काम भी आता है, ठीक है। तो हम अपने आप को ज़्यादा सुपर स्मार्ट नहीं समझेंगे कि हम मॉडर्न पढ़ाई करके आए, बट पुरानी चीज़ें भी हमारी लाइफ से कहीं ना कहीं रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number thirteen, which of the following vaccine can can not be inoculated at the time of birth? Inoculation, vaccination, immunization, बताया क्या होता है। इनमें से कौन सी वैक्सीन है जो बर्थ के टाइम में नहीं दी जा सकती और नहीं दी जाती है? बर्थ के टाइम में ये वैक्सीन नहीं दी जाती है। सर वैक्सीन वाले लेक्चर में आपने सब कुछ पढ़ाया था, ऐसा क्वेश्चन छूट गया था, इसीलिए तो भाई इस लेक्चर में डाला, क्योंकि ये मुझे इंपॉर्टेंट लगा कि इसमें भी एग्जाम में अगर डिफिकल्ट जाना हो तो ये पूछा जा सकता है कौन सी वैक्सीन बर्थ में नहीं दी जाती है। BCG vaccine, hepatitis B vaccine जो होती है, oral polio virus vaccine, OPV vaccine जिसे कहते हैं, इसके बारे में बताया था, बीसीजी तो अभी बताया आपको, और पीसीवी वैक्सीन, निमोनिया की जो वैक्सीन होते हैं, न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन, इसका नाम लिख लो। पीसीवी का नाम मुझे लगता है मैंने शायद उस लेक्चर में आपको नहीं लिखवाया था, तो इसका नाम लिख लो, बाकियों का तो लिखवाया था। इसका नाम है न्यूमोकोकल, ऐसे कर लो यार, अब इतना एग्जैक्ट तो मुझे भी नहीं पता, देख लो, ये है कंजुगेट वैक्सीन।
या मेडिकल डॉक्टर ही पढ़ सकते हैं, तो मेरे लिए तो इतना ही ठीक है। Pneumococcal conjugate vaccine, PCV vaccine जिसे कहते हैं। देखो इनमें से कौन सी वैक्सीन जो है जो बर्थ के टाइम पे नहीं दी जाती है, वो पीसीवी वैक्सीन है। निमोनिया की वैक्सीन है, बर्थ के टाइम नहीं दी जा सकती है। बीसीजी भी दी जाती है, हेपेटाइटिस बी की भी और पोलियो वायरस वैक्सीन भी दी जाती है। सर समझ आ गया, नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करो। Which of the following is not an aerobic respiration या रिएक्शन? इनमें से कौन सी एरोबिक रिएक्शन नहीं है? नॉट, देखो एरोबिक रिएक्शन या एरोबिक रिस्पायरेशन वो प्रोसेस होता है जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो। जो भी रिएक्शन ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होगी उसको बोलेंगे एरोबिक, जो ऑक्सीजन की इन प्रेजेंस में होगी मतलब नॉट प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होगी उसको बोलेंगे एनएरोबिक। क्या बोलेंगे? एनएरोबिक। ठीक है, तो कौन सी इनमें से एनएरोबिक रिस्पायरेशन है या एनारोबिक रिएक्शन है, मतलब नॉट एरोबिक, जो एरोबिक नहीं है मतलब एनारोबिक है, एनारोबिक मतलब जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नहीं हो रही है। Glycolysis, fermentation, both and B या नन ऑफ the above. यार ये तो आप सबको पता है कौन सी होती है, फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन में क्या होता है भाई, शराब का बनना, अल्कोहल, अल्कोहल का बनना, यीस्ट, यीस्ट एक हमारे पास होता है यीस्ट ऑर्गेनिज्म, उसकी हेल्प में अगर हम एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में कोई रिएक्शन करवाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, बेसिकली हम ग्लूकोज को तोड़ते हैं तो बेसिकली फर्मेंटेशन प्रोसेस को बोलते हैं, वहाँ पे अल्कोहल बनता है। उस प्रोसेस में वो कौन सी प्रोसेस होती है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में होती है, इसको बोलते हैं एनारोबिक रिएक्शन या एनारोबिक रिस्पायरेशन। इसी का उल्टा होता है एरोबिक। एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है, आपके सिलेबस में है न्यूट्रिशन वगैरह। एरोबिक रिएक्शन या रिस्पायरेशन क्या होती है, जो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में होती है। सर इसकी एग्जांपल तो बताओ, आपने एनारोबिक की तो बता दी, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन वाली की क्या एग्जांपल है? तो बिल्कुल एक एग्जांपल है, आपकी बॉडी में ग्लूकोज टूटता है ना यार, ग्लूकोज क्या होता है, C six H twelve O six. Sir इतनी केमिस्ट्री मत पढ़ाओ, थोड़ी बहुत पढ़नी पड़ेगी। ग्लूकोज जो है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में टूटता है, छह मॉलिक्यूल्स इसके भी ले लो, ऐसा कुछ था रिएक्शन यार। तो एक तो बनता है कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, एक बनता है वाटर बनता है, और एक हमारे पास एनर्जी रिलीज होती है। क्या रिलीज होती है? एनर्जी। ये कहाँ पर होता है? ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को एनर्जी ऑफ द सेल भी कहते हैं। सेल की एनर्जी जो है power house of the cell भी कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया में, क्योंकि वहां पर ग्लूकोज टूटता है और एनर्जी बनती है। ये रिएक्शन जो है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो रही है, प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, इसलिए हम इसको एरोबिक रिस्पायरेशन कहते हैं। ठीक है, समझ आ गया? एरोबिक एनारोबिक दोनों समझ आ गए, कोई डाउट यहाँ पर नहीं है। एक और रिएक्शन होती है रिस्पायरेशन की, मतलब ग्लूकोज के टूटने की एक और रिएक्शन होती है जो कि लैक ऑफ ऑक्सीजन में होता है, मतलब वहां पर ऑक्सीजन कम होती है। लैक ऑफ ऑक्सीजन के टाइम में जो ग्लूकोज टूटता है उस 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 केस में क्या क्या बनता है? लैक्टिक एसिड बनता है। क्या बनता है? लैक्टिक एसिड बनता है। सर ये तो हमने हमें नहीं पता ये कहाँ पर होती है, तो भाई मसल्स में होती है। जब आप कभी भाग रहे होते हो ना तेज तेज, तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन की कमी होती है थोड़ी सारी, मसल्स में मेनली ऑक्सीजन की कमी होती है। उस केस में जो ग्लूकोज टूटता है तो वो किस फॉर्म में टूटता है? लैक्टिक एसिड के फॉर्म में टूटता है। सर हमें ये भी समझ आ गया, अब हमारे सारे डाउट जो हैं वो क्लियर हो चुके हैं। Moving towards question number fifteen, Which of the following metal is responsible for Minamata disease? इनमें से कौन सा मेटल है जो रिस्पॉन्सिबल है Minamata disease? Environment related diseases, environmental issues पढ़ाया हुआ है। इनमें से कौन सा मेटल है जो मीनामाटा डिसीज कॉज करता है? भाई ये मीनामाटा तो नाम ही पहली बार सुना है। मीनामाटा एक जगह है जापान में, ठीक है, वहां पर पहली बार इस डिसीज को आइडेंटिफाई किया गया था, इसलिए इसको मीनामाटा डिसीज नाम रखा गया। तो किसकी वजह से होता है? Mercury, chromium, cadmium, iron. Sir हमें इसका पता है, M for Minamata, M for mercury, हम इस तरह से इसको याद कर लेंगे, ठीक है। Minamata disease mercury related disease है, इसे याद रखना, एग्जाम में आता है मिनामाटा कन्वेंशन। मिनामाटा कन्वेंशन किसके रिलेटेड है? तो मर्करी रिलेटेड है। किसके रिलेटेड है? मर्करी रिलेटेड। इस तरह का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। उस, उस तरह क्रोम, कैडमियम पॉइजनिंग ये वगैरह चीज़ें भी एग्जाम में पूछी जाती हैं, पढ़ाई हुई हैं यार, उधर जाके आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। In the metro city of Kolkata, Kolkata की मेट्रो सिटी में the major cause of pollution is. यार ये सिंपल क्वेश्चन था, एग्जाम में भी पूछा जा सकता है बट प्रोबेबिलिटी कम ही है, बट एक बार देख लो क्या जाता है इसमें। मेट्रो सिटी जो है कोलकाता की, उसमें मेजर कॉज ऑफ पोल्यूशन क्या है? जैसे अगर दिल्ली में बात करें तो stubble burning one of the major cause हो सकता है ना, जो पंजाब वगैरह में स्टबल बर्निंग होता है उसकी वजह से आपको पता है एनसीआर रीजन में बहुत ज़्यादा स्मोक वगैरह वाली कंडीशन हो जाती है। तो कलकत्ता की बात करें तो मेजर कॉज ऑफ पोल्यूशन क्या है? Cement plants, chemical industry, hydrocarbons या वाटर वेपर्स। तो सबसे ज़्यादा मेजर कॉज जो है पोल्यूशन का कोलकाता में सीमेंट प्लांट है। ऑल्दो ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो सर डाला क्यों? डाल दिया, गलती हो गई, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। अनबर्न्ड कार्बन पार्टिकल्स कॉजेज, जो कार्बन पार्टिकल्स अनबर्न्ड रह जाते हैं, जो जलते नहीं हैं कार्बन पार्टिकल्स, वो क्या कॉज करते हैं? Cardiac problem, respiratory problem, throat problem, skin infection. यार ये भी सिंपल क्वेश्चन हो गया। अनबर्न्ड जो बिल्कुल नहीं जले हुए कार्बन पार्टिकल्स हैं वो रिस्पायरेशन रिलेटेड प्रॉब्लम कॉज करते हैं। रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम हमारे लंग्स को मेनली इंपैक्ट करते हैं, ठीक है। सर सिंपल क्वेश्चन दो हो गए, नेक्स्ट अब थोड़े डिफिकल्ट पे चलेंगे। Earthworm and bacteria, earthworm और बैक्टीरिया क्या है? इन्वायरमेंट वाला टॉपिक है ये। अर्थवॉर्म और बैक्टीरिया क्या है? प्रोड्यूसर हैं, कंज्यूमर हैं, डिकम्पोजर्स हैं या नन ऑफ the above. यार अर्थवॉर्म और बैक्टीरिया क्या करते हैं? जो भी चीज़ें डेड बॉडीज होती हैं उनको तोड़ती हैं और न्यूट्रिएंट्स बना के वापस सॉइल में डाल देती हैं, यही काम करते हैं ना। उनको इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट कर देते हैं। तो ये कौन करते हैं? डिकम्पोज करते हैं। तो इनको बोलते हैं डिकम्पोजर्स। क्या बोलते हैं? डिकम्पोज। देखो एक होते हैं प्रोड्यूसर जो खाना बनाते हैं, फॉर एग्जाम्पल प्लांट्स। एक होते हैं कंज्यूमर जो दूसरों को कंज्यूम करते हैं। कंज्यूमर में बहुत आ जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल प्राइमरी कंज्यूमर, जैसे गोट होगी, कौ होगी, वो डायरेक्ट प्राइमरी कंज्यूमर वो होते हैं जो डायरेक्ट प्रोड्यूसर पे डिपेंड है, हर्बीवोर्स जिन्हें कहते हैं, वो होते हैं प्राइमरी कंज्यूमर जो क्या खाते हैं, प्लांट्स वगैरह। उसके बाद आगे सेकेंडरी कंज्यूमर, क्या आगे सेकेंडरी कंज्यूमर। सेकेंडरी कंज्यूमर्स में आगे हमारे जो कार्निवोर्स वगैरह हो गए वो सेकेंडरी कंज्यूमर। उसके बाद आगे टर्शरी कंज्यूमर, टर्शरी कंज्यूमर में आगे जो टॉप लेवल जो ईगल हॉक वगैरह, ये आगे टर्शरी कंज्यूमर में आ जाते हैं, ठीक है। ह्यूमन क्या है सर? ह्यूमन के बारे में बताओ ना, ह्यूमन इनमें से किस में आता है भाई? ह्यूमन इनमें से नहीं आता, ह्यूमन ऑमनीवोर है।
ओमनीवोर कहने का मतलब है ह्यूमन जो है वो कार्निवोर भी है, ह्यूमन जो है मतलब कंज्यूमर भी है, ह्यूमन जो है कंज्यूमर भी है, मतलब वो हर्बीवोर भी है, कार्निवोर भी है। कहने का मतलब है ह्यूमन जो है वो प्लांट्स भी खा लेता है और ह्यूमन एनिमल्स प्रोडक्ट भी खा लेता है, तो ये ओमनीवोर बन गया। तो ऐसे जो प्लांट्स प्रोडक्ट और एनिमल प्रोडक्ट दोनों खाते हैं ना, वो ओमनीवोर कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ओमनीवोर कहलाते हैं। तो ह्यूमन के लिए ओमनीवोर वर्ड आप याद रखोगे। प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, डिकम्पोजर्स क्या होता है ये मैंने आपको बता दिया, ये भी एक बार आप देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। Next question is trapped heat inside the earth is known as. Trapped heat, ठीक है, हीट जो ट्रैप्ड होती है इनसाइड the earth, हमारी अर्थ के अंदर जो हीट ट्रैप्ड रहती है उसको क्या बोलते हैं? Heat energy, kinetic energy, geothermal energy या thermal energy. Resource of energy बहुत अच्छा टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था, वहां पर मैंने ये सारी चीजें बताई हुई हैं। वो कौन सी एनर्जी होती है? जियोथर्मल। जियो मतलब अर्थ, थर्मल मतलब हीट। जो हीट अर्थ के अंदर ट्रैप है that is known as geothermal energy. और कैसे उसे एनर्जी लेंगे? उसमें हम कुछ भी डालेंगे, उससे क्या करेंगे, वो हीट एनर्जी बाहर निकलेगी, हम पानी रखेंगे, पानी बॉयल हो जाएगा, स्टीम बनेगी, स्टीम से टरबाइन घूमेगा, बिजली पैदा हो जाएगी। यही प्रोसेस है। सोलर सेल को छोड़ के ना, सोलर सेल को छोड़ के बाकी सारे केसेस में हमने टरबाइन को घुमाना है। टरबाइन को घुमाने के दो तीन तरीके हैं। एक तो पानी ले लो, पानी को बॉयल करवा दो, वो स्टीम बनेगी, स्टीम से टरबाइन घूमना शुरू हो जाएगा, और टरबाइन घूम जब घूमने लगेगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की वजह से बिजली पैदा हो जाएगी। बताया था ये सारी चीज़ें आपको। सोलर में, सोलर सेल में डिफरेंट कंसेप्ट होता है, वो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाले कंसेप्ट में चलता है, उसका अलग कंसेप्ट है, बट जियोथर्मल वगैरह आपने याद रखना है। अब सोलर के लिए एक दो चीज़ें याद कर लो, एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। मुझे अभी याद आ रहा है, मैं आपको बता देता हूँ। ऑल दो इन्फॉर्मेशन एक बार चेक कर लेना, मैंने भी काफ़ी देर पहले ही पढ़ी थी, बट मुझे याद है, अभी थोड़ा दिमाग में आ रहा है तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे। एक तो आपको पूछा जा सकता है फ्लोटिंग सोलर पार्क, ठीक है, फ्लोटिंग सोलर पार्क सबसे बड़ा कहाँ बनाया गया, ठीक है, ये आपने देखना है। एक तो सबसे बड़ा सोलर प्लांट जो है, पार्क जो है, सोलर पार्क जो है सबसे बड़ा वर्ल्ड का, वो कहाँ पर है? वो मेरे ख्याल से राजस्थान में है, ये चेक कर लेना एक बार, वो राजस्थान में है। और ये जो फ्लोटिंग सोलर पार्क है सबसे बड़ा कौन सा है, ये मुझे आपने कमेंट सेक्शन में बताना, ये भी इंडिया में है, ठीक है। Floating solar park comment section में आपने मुझे बताना कहाँ पर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोर्स ऑफ एनर्जी में पूछा जा सकता है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस हमने बनाई है गुरुग्राम हरियाणा में, जिसका हेडक्वार्टर है, तो वो भी याद करना। International solar alliance different countries की एक अलायंस है जिसमें हम सोलर एनर्जी को हार्नेस करेंगे, डिफरेंट कंट्रीज जो कि सन वाले एरियाज में आते हैं, mainly tropic of Cancer Capricorn के बीच में, ठीक है, tropic of Cancer tropic of Capricorn के बीच वाली जो कंट्रीज आती हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस इंडिया और फ्रांस ने मिलकर इनिशिएट किया था, अभी हंड्रेड प्लस कंट्रीज उसमें हैं, तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। मूविंग टुवर्ड्स नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ी साथ में करंट अफेयर्स भी देखते हैं। और अभी तक आपने करंट अफेयर्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम हैंडल को ज्वाइन नहीं करा है, अगर नहीं करा है तो कर लो, क्योंकि वहाँ पर daily current affair, important current affairs आते हैं एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, और एग्जाम से एक हफ्ता पहले भी मैं आपके करंट अफेयर्स के लिए कुछ ना कुछ सेक्शन लाऊंगा। Moving towards twenty question, न्यूक्लियर एनर्जी है, न्यूक्लियर एनर्जी किस तरह की एनर्जी है? रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी या रिन्यूएबल है क्या? जैसे सोलर है, विंड है, रिन्यूएबल है, बार बार यूज़ कर सकते हो, हवा चल रही है बार बार यूज़ करो, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है इस तरह की न्यूक्लियर एनर्जी नहीं है भाई, रिन्यूएबल नहीं है, non renewable source of energy है। देखो यार न्यूक्लियर एनर्जी क्या होती है, देखो दो चीज़ें होती है न्यूक्लियर एनर्जी में, एक होती है न्यूक्लियर फिशन, दो प्रोसेस होते हैं, एक होता है न्यूक्लियर फिशन, दूसरा होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। कौन से दो प्रोसेस हैं? एक है न्यूक्लियर फिशन, एक है दूसरा न्यूक्लियर फ्यूजन। फिशन में क्या होता है? फिशन मतलब होता है टूटना। इसमें क्या होता है, यूरेनियम या कोई भी जो हमारा रेडियो एक्टिव एलिमेंट है वो टूटता है, इससे दो बन जाते हैं, ठीक है, दो बन जाते हैं, दो या तीन बनेंगे, प्लस एनर्जी रिलीज होती है, that is known as nuclear fission. Fusion में क्या होता है, दो मिलते हैं और एक नया बनता है कुछ, प्लस एनर्जी रिलीज होती है। अगर आपको ये पूछे जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है उसमें फिशन वाला प्रोसेस होता है या फ्यूजन वाला होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। न्यूक्लियर एनर्जी में फिशन वाला प्रोसेस होता है। कौन सा प्रोसेस होता है? फिशन वाला, मतलब यूरेनियम टूटता है या कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट टूटता है, ये प्रोसेस होता है। सर फ्यूजन क्यों नहीं होता है? ऑल्दो फ्यूजन में एनर्जी ज़्यादा रिलीज होती है, बट फ्यूजन की एक प्रॉब्लम है, फ्यूजन को हम कंट्रोल नहीं कर सकते, तो फिशन कंट्रोल हो जाता है, इसलिए हम न्यूक्लियर फिशन वाले प्रोसेस को यूज़ करते हैं एनर्जी को रिलीज करने के लिए, that is known as nuclear energy. ये चीज़ आपने याद रखनी है। सर फ्यूजन कहाँ पर होता है? फ्यूजन सन में होता है, हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट होता है, that process is known as nuclear fusion. But हम अर्थ में ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। I hope this is clear to you. Moving towards question number 21, 21st question देखते हैं। What role human plays in food chain? Human कौन सा रोल प्ले करता है फूड चेन में? फूड चेन में हम क्या करते हैं? हम प्रोड्यूसर हैं, हम कंज्यूमर्स हैं, humans do not involve in food chain, हम कोई भी चीज़ नहीं करते फूड चेन में, या हम डिकम्पोजर्स हैं। तो हम क्या हैं बेसिकली? हम कंज्यूमर हैं, हम कंज्यूम करते हैं। हम दोनों तरह के कंज्यूमर हैं, मतलब हम प्राइमरी कंज्यूमर भी हैं, सेकेंडरी भी हैं। मतलब कहने का मतलब हर्बीवोर भी हम, कार्निवोर भी हैं, हम ऑमनीवोर हैं। तो हम क्या है बेसिकली? कंज्यूमर्स हैं। और कंज्यूमर्स में भी बात करें तो हम ऑमनीवोर्स हैं, मतलब हर्बीवोर भी हैं, कार्निवोर भी हैं। हम प्लांट्स प्रोडक्ट भी खाते हैं, हम एनिमल प्रोडक्ट्स भी खाते हैं। ये चीज़ आपने याद रखनी है। Moving towards question number twenty second, which of the following condition is true for food web? इनमें से कौन सी कंडीशन जो है वो फूड वेब के लिए सही है? मतलब फूड वेब और फूड चेन का फर्क आपको पता होना चाहिए यार यहाँ पर। अब food web only follows just one path, मतलब ये एक प्लांट था, इसको एक एनिमल ने खाया, इसको दूसरे एनिमल ने खा लिया, तो ये एक ही पाथ है, इसका एक ही पाथ है नीचे से ऊपर, ये एक ही पाथ है। That is food web ये होती है, पहला पहला ऑप्शन ये कह रहा है। अब food web ends with the producer, food web producer से एंड होती है, भाई ये तो नहीं होता, ये तो हो ही नहीं सकता। अब food web starts with the consumer, क्या पता प्रोड्यूसर से स्टार्ट हो जाए, ये भी नहीं हो सकता। अब food web shows many path, plants and animals are connected, हाँ ये करेक्ट आंसर है। देखो फूड चेन और फूड वेब में पता क्या फर्क है? फूड चेन में क्या होता है, एक ये है, इसको ये खा रहा है, इसको ये खा रहा है, कहानी खत्म। बट ऐसा हमारे नेचर में नहीं होता, नेचर में मेनली फूड वेब्स होती हैं। एक प्लांट है, प्लांट को यार दस बारह चीज़ें, कौ भी खा रही है, गोट भी खा रही है, फिर आगे अगर फॉर एग्जाम्पल गोट है तो गोट को यार लाइन भी खा सकता है, टाइगर भी खा सकता है, ह्यूमन भी खा सकता है, ठीक है। तो मतलब ये डिफरेंट आगे चेन बन जाती है। तो बेसिकली ये होता है फूड वेब। फूड वेब में क्या होता है, मतलब एक डिफरेंट ऑर्गेनिज्म होते हैं, एक दूसरे को खा रहा है, दूसरे को दो तीन चार खा रहे हो, तो that is known as food web, जिसमें बहुत ज़्यादा पाथ्स होते हैं। और अगर सिंगल पाथ होता है, यूनि डायरेक्शन होता है, that is known as food chain. तो इनका डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड पे मूव करते हैं। The process of cell respiration is carried out by, ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया लेक्चर में। अब देखो, अगर आपने लेक्चर के साथ एक्सप्लेनेशन सुन रही, अभी वाले लेक्चर में आज ही बताया ना मैंने आपको, अगर आपने साथ में एक्सप्लेनेशन सुनी होगी तो इसका आंसर आपको पहले ही पता होगा। तो रिस्पायरेशन जो है वो कौन करता है, कैरिड कहाँ कौन करता है, कौन करता है बेसिकली माइटोकॉन्ड्रिया करता है, chloroplast, nucleus, none of the above. देखो न्यूक्लियस में तो होती है, ये हम सबको पता है न्यूक्लियस में होती है, बट करता कौन है? माइटोकॉन्ड्रिया। कौन करता है? माइटोकॉन्ड्रिया करता है सेल रिस्पायरेशन, एरोबिक रिस्पायरेशन जो मैंने आपको पढ़ाई, इसलिए इसको power house of the cell कहते हैं। Power house of the cell क्यों कहते हैं सर पावर हाउस? क्योंकि ये एनर्जी बनाता है। क्या बनाता है? एनर्जी। एनर्जी किसकी फॉर्म में बनाता है? एटीपी की फॉर्म में, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट की फॉर्म में ये एनर्जी बनाता है। इसको हम energy currency of the cell भी कहते हैं। एटीपीज को energy currency of the cell भी कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell भी कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनिल है जिसका खुद का डीएनए है? वो एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, ऐसा कौन सा सेल ऑर्गेनिल है जिसका खुद का अपना डीएनए है, वो माइटोकॉन्ड्रिया। ये चीज़ भी याद कर लेना, किसी ना किसी एग्जाम में फंस जाएगा। JKSSB नहीं फंसा, किसी और एग्जाम में फंस जाएगा। ये फेवरेट क्वेश्चन है, डिफरेंट एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो माइटोकॉन्ड्रिया is the, इसलिए लाइसोसोम को सुसाइडल बैग्स भी कहते हैं। ये सारी चीज़ें आपको मैंने कवर करवाई हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं, question number twenty four, in what form does xylem transport exit. अब ट्रांसपोर्टेशन ही प्लांट आपका टॉपिक है, बहुत अच्छे से पढ़ाया था मैंने, एक फुल फ्लेज लेक्चर इस पर लाया हुआ। अब देखो दो चीज़ें, जाइलम और फ्लोइम। जाइलम जो है पानी और मिनरल्स को ट्रांसफर करता है, फ्लोइम जो है फूड को ट्रांसफर करता है, ठीक है। अब कह रहा है कि in what form does xylem transport exist, xylem किस वे में ट्रांसपोर्टेशन करता है, किसकी ट्रांसपोर्टेशन करता है? वाटर मिनरल्स। किस फॉर्म में करता है? ट्रांसपोर्टेशन नहीं करता है। पहला तो भाई कहानी खत्म करके ट्रांसपोर्टेशन नहीं करता, ऐसा नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन करता है। यूनी डायरेक्शन, एक डायरेक्शन में करता है, बाई डायरेक्शन दो डायरेक्शन में करता है, मल्टी डायरेक्शन बहुत ज़्यादा डायरेक्शन में करता है। तो बेसिकली जाइलम जो है वो यूनी, यूनी डायरेक्शन है, sorry xylem uni direction, uni direction कहने का मतलब है ये रूट्स है ना प्लांट्स की, फॉर एग्जाम्पल ये हमारे पास प्लांट है, ये आ गया आपका प्लांट, ठीक है, इसमें ये रूट्स है ना जो नीचे रूट से वाटर और मिनरल्स को लेता है और डिफरेंट बॉडी के लीव्स की तरफ ऊपर लेके जाता है प्लांट्स में। तो ये ऊपर नीचे से ऊपर ही लेके जा रहा है, एक ही डायरेक्शन में लेके जा रहा है। जाइलम ऊपर से नीचे कभी नहीं ला सकता, जाइलम नीचे से ऊपर ही लेके जाता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं ये यूनी डायरेक्शनल फ्लो करता है वाटर और मिनरल्स का। ये याद रखना, एग्जाम में पूछे, पूछा जाता क्वेश्चन है। तो जाइलम जो है वो यूनी डायरेक्शनल फ्लो करवाता है। जो फ्लोइम है वो यूनी डायरेक्शन नहीं होता, फ्लोइम लीव्स में खाना बनता है, वो ऊपर नीचे कहीं भी जा सकता है, तो वो यूनी डायरेक्शन नहीं होता। बट जाइलम का काम जो है वो यूनी डायरेक्शन होता है, from the roots towards the leaves और the tip of the plants, ठीक है। Moving towards question number twenty five, Fungus and plant root system symbiosis is refer to symbiosis या सिम्बियोटिक रिलेशनशिप क्या होता है भाई? जब दो पर्सन्स या दो चीज़ें, दो ऑर्गेनिज्म आपस में मिलजुल के काम करते हैं, एक दूसरे को फायदा देते हैं। इसकी बेस्ट एग्जांपल है लाइकन। एग्जाम में पूछा जाता है लाइकन एक सिम्बियोटिक या म्यूचुअल जो रिलेशन है वो किसके बीच में है? वो है किसके बीच में है? एल्गी और फंजाई के बीच में। किसके बीच में है? एल्गी और फंजाई के बीच में। ये मिलके रहते हैं एल्गी फंजाई। एल्गी जो है वो खाना बना सकता है और फंजाई सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करते हैं, तो दोनों मिलके जो है इनका सिम्बियोटिक रिलेशन को बोलते हैं लाइकन। अभी क्वेश्चन में ये नहीं पूछा, लाइकन भी याद रखना है, एल्गी और फंजाई का होता है। क्वेश्चन में पूछा है फंगस और प्लांट रूट सिस्टम, फंगस और प्लांट का रूट सिस्टम जो है वो आपस में मिलके काम करते हैं सिम्बियोटिकली, इसको क्या बोलते हैं? म्यूचुअलिज्म, नोड्यूल्स, फाइबर्स या माइकोरिजा। देखो इस फंगस और प्लांट रूट सिस्टम का जो सिम्बियोसिस है ना, इसको बोलते हैं माइकोरिजा। बेसिकली ये फंगस का नाम ही है, ये फंगस ही है basically, mycorrhiza is a fungus. ये क्या करता है, ये प्लांट्स के रूट में होता है और ये दोनों साथ में सिम्बियोटिक काम करते हैं, मतलब उसको नाइट्रोजन वगैरह फिक्स करने में हेल्प करते हैं, तो दोनों मिलके आपस में काम करते हैं, इसलिए इनको सिम्बियोटिक रिलेशनशिप कहते हैं। तो ये याद रखना, माइक्रो माइकोरिसिस अगर आपको कोई पूछे तो वो एक सिम्बियोसिस की एग्जांपल ही है। Lichen is also an example of symbiosis. Lichen में एल्गी और फंजाई होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में 26 में मूव करते हैं। जाइलम किससे बना हुआ है, हमें बताना है जाइलम किससे बना हुआ है। ट्रैकिड्स, फाइबर्स, पैरेन्काइमा। देखो पहली बात, जाइलम हो या फ्लोइम हो, दोनों चार चीज़ों के बने हुए हैं, तो तीन वाला तो काट ही दो, ये भी तीन वाला ये भी काट दो, अब बचे ये चार वाला, ये चार वाला। अब ये आपको पढ़ना था। बेसिकली जाइलम में हमारे पास क्या होता है, ट्रैकिड्स, फाइबर्स, वेसल्स, पैरेन्काइमा। देखो सुनो मेरी बात, हमने दो चीज़ें पढ़ी है, एक पढ़ा है फ्लोइम जो फूड वगैरह ट्रांसफर करता है, ट्रांसपोर्ट करता है, और जाइलम जो है वो वाटर एंड मिनरल्स करता है। फाइबर और पैरेन्काइमा दोनों में होता है, फ्लोइम में भी फाइबर भी होता है, पैरेन्काइमा भी होता है, और यहाँ पर भी होता है, इसमें जाइलम में भी होता है फाइबर और पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा फूड वगैरह स्टोर में करना, फाइबर स्ट्रेंथ वगैरह प्रोवाइड करता है। अब जैसे जाइलम में ट्रैकिड्स वेसल्स होते हैं ना, इसी तरह फ्लोइम में पता कौन होता है, sieve tubes and companion cell, sieve tubes and companion cell. Sir अब हमें नहीं भूलेगा, आपने हमें बता दिया कैसे याद रखना है। जाइलम फ्लोइम में चार चार है, जाइलम के अंदर और फ्लोइम दोनों के अंदर फाइबर पैरेन्काइमा तो है, दोनों में ही है, बट जाइलम में अलग क्या है, ट्रैकिड्स और वेसल्स हैं, और फ्लोइम में क्या है, sieve tubes and companion cells. तो इस तरह से हम याद कर लेंगे सर, और अब हमें एग्जाम में कुछ नहीं भूलेगा। Moving towards next question, question number 27, which part of human lungs provide surface for the exchange of gases. Important question है। ह्यूमन लंग्स का वो पार्ट जो एरिया प्रोवाइड करता है for the exchange of gases. देखो यार, आप ऑक्सीजन लेते हो, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हो, तो आपकी बॉडी में जाके अंदर लंग्स में कोई तो ऐसा पार्ट होगा, कोई भी ऐसी सरफेस होगी जहां पर गैसेस का एक्सचेंज होता है सेल्स के साथ, उसको क्या बोलते हैं? डायफ्रैगम, ब्रोंकियोलिस, ब्रोंकाई या एल्वियोली। तो क्या होते हैं बेसिकली वो पार्ट ह्यूमन लंग्स के जो सरफेस प्रोवाइड करते हैं एक्सचेंज ऑफ गैसेस के, that are known as alveoli. Alveoli ये चीज़ याद रखना इंपॉर्टेंट है। इसी तरह डाइजेस्टिव सिस्टम में भी एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है। डाइजेस्टिव सिस्टम में आपके जो स्मॉल इंटेस्टाइन वगैरह वाला पोर्शन है, लार्ज स्मॉल इंटेस्टाइन में, वहाँ पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं। ये पूछा जाता है एग्जाम में, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं जिन्हें बोलते हैं विलाइज, विली या विलाइज बोलते हैं। इनका भी काम है, ये न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं और सरफेस एरिया प्रोवाइड करते हैं। तो ये डाइजेशन में न्यूट्रिएंट एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं और जो एल्विलीज हैं वो गैसेज एक्सचेंज में दोनों सरफेस एरिया वगैरह प्रोवाइड करते हैं। विलीज के लिए भी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, एल्विलीज भी मोर और लेस सेम तरह के ही होते हैं, लंग्स में होते हैं और वो कहाँ पर होते हैं, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम वाले पार्ट में होते हैं। Moving to next question, 27 हो गया, 28 क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following type of coal is called a black diamond? देखो कोयले में ऐसा कौन सा कोयला है जिसको ब्लैक डायमंड कहेंगे, मतलब black stand for coal, diamond मतलब कोयले में हीरा है, मतलब सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला होगा। एंथ्रासाइट, सब बिटुमिनियस, बिटुमिनियस या नन ऑफ the, यार ये तो मतलब अच्छी क्वालिटी का नहीं है। Anthracite, anthracite is the correct answer, इसको ब्लैक डायमंड कहते हैं, ये पॉइंट आपने याद रखना है। Moving towards question number 29, for the prevention of which disease BCG vaccine is given. यार ये तो अब आपको पता होना चाहिए, वैक्सीन का तो लेक्चर अभी पढ़ाया था 3-4 दिन पहले, 5000 बच्चों ने नियर अबाउट वो लेक्चर देख लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बार देख लेना। तो बीसीजी वैक्सीन जो है वो किसकी प्रिवेंशन के लिए यूज किया जाता है, टीबी, हेपेटाइटिस, कॉलरा या टेटनस। तो टीबी के लिए जो है, ट्यूबरक्लोसिस के लिए बीसीजी वैक्सीन हम यूज करते हैं। And the last question for today's lecture is which of the following is an example of non infectious disease. ये इन्फेक्शियस नहीं है, न्यूमोनिया या इन्फेक्शियस पढ़ाया ना, इसकी वैक्सीन में पढ़ाई। High blood pressure, influenza, typhoid, इनमें से एचबीपी। हाई ब्लड प्रेशर कोई एक तरह की इन्फेक्शियस डिसीज नहीं है, ये नॉन इन्फेक्शियस डिसीज है। न्यूमोनिया तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। इन्फ्लुएंजा के लिए पूछे तो वायरल डिसीज है, कौन कॉज करता है, इन्फ्लुएंजा वायरस ही कॉज करता है, हमारे लंग्स, थ्रॉट वगैरह में वायरल इन्फेक्शन हो जाती है। टाइफाइड एग्जाम्पल में एग्जाम में पूछा जाता है बैक्टीरिया कॉज करता है, कौन सा बैक्टीरिया कॉज करता है, सैल्मोनीला, सैल्मोनीला टाइफी, टाइफी, सैल्मोनीला टाइफी जो है टाइफाइड कॉज करता है, ये एक बैक्टीरियल डिसीज है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I hope this is clear to you और आपको ये लेक्चर आज का पसंद आया होगा। थर्टी क्वेश्चन कहने में थे बट मुझे लगता है मैंने सौ या एक से ज़्यादा ही क्वेश्चन आपको कवर करवा दिए होंगे इस लेक्चर में। इनके आंसर डाल दिए, पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर देंगी, जहाँ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहाँ पर आप जाके देख सकते हो। अब आपके बाद ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। देखो अब आपका हो गया एक तो अभी आपको अगर सपोज करो आपका, देखो दो चीज़ें यहाँ पर है, दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको साथ मैंने शेयर करनी है, पाँच नहीं तीन ही मिनट लगेंगे, रुक जाओ, दोनों ही इंपॉर्टेंट है। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में उसके बाद बताओगे भी कि कैसा लगेगा आपको ये इनिशिएटिव, उसके बारे में कुछ बताओगे। सबसे पहली चीज़, पहली चीज़ है, देखो एक तो हमने मॉक टेस्ट आपको प्रोवाइड किए थे पहले, वो कौन से थे, सेक्शनल टेस्ट, supervisor पोर्शन का जो स्पेशलाइजेशन पोर्शन था उसके यूनिट वाइज सेक्शनल टेस्ट थे। आप उन टेस्ट को जाके देखो, वो टेस्ट हमारी ऑफिशियल वेबसाइट में, आप उसमें भी इनरोल कर सकते हो। अगर आपको स्पेशलाइजेशन वाला पोर्शन वीक लगता है तो आप उसमें इनरोल कर सकते हो। उसकी मैंने एक वीडियो डाली थी how to enrol for mock test. Prices की टेंशन मत लेना, आपको देख के ही पता चल जाएगा क्या प्राइजेज हैं, ठीक है, आप वहां पर इनरोल कर सकते हो। सेकंड, अब ये सेकंड जो अनाउंसमेंट आपके लिए मैं करने जा रहा हूँ वो है फुल लेंथ मॉक टेस्ट। इसके लिए मैं कल एक वीडियो लाऊंगा डेडिकेटेड, मैं बताऊंगा आपको किस तरह से आपने इनरोल करना है। ये पूरा ऑफिशियल टेस्ट है, फुल लेंथ मॉक टेस्ट है। इसका शेड्यूल ये है, पहला टेस्ट फर्स्ट जून को है, फिर फाइव जून, नाइन, थर्टीन और सेवनटीन। सेवनटीन तक एक बार मैं आपको पूरी तरह से पूरा ही रिवाइज करवा दूंगा, ठीक है। उसके बाद जो आपको टाइम बचेगा आप उनको रिवाइज करोगे या कुछ ऐसा पोर्शन छूट जाएगा उसको हम साथ साथ करेंगे। दूसरी बात, ये full length test mock test लाने का ये बेनिफिट था, देखो इससे पहले जो सेक्शनल टेस्ट हुआ था वो ओ एम आर बेस्ड नहीं थे, आपका final exam O M R based होता है। और मेरे को बहुत ज़्यादा बच्चों की बाद में एग्जाम के बाद में ये प्रॉब्लम्स आती हैं, वो मुझे मेरे साथ शेयर करते हैं, जब बोलते हैं सर तीन चार क्वेश्चन आते थे ओ एम आर शीट में गलत भर दिए। उनका रीज़न ये होता है कि उन्हें ओ एम आर शीट में कभी प्रैक्टिस नहीं किया होता, तो ओ एम आर शीट में प्रैक्टिस करना ही ज़रूरी, इसीलिए मैं आपको ओ एम आर शीट ये फुल लाइन टेस्ट प्रोवाइड करने जा रहा हूँ, ठीक है। किस तरह से प्रोवाइड होंगे मैं बता दूंगा यार, मिनिमल रेट पे प्रोवाइड करूंगा, इतने कम पे कि आपने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि मेरे को अपना सिर्फ बस डोमेन सर्वे ये वो वेबसाइट वगैरह का देखना होता है और कुछ जो पीडीएफ वगैरह बनाते हैं टीममेट्स उनके साथ भी चलना होता है, तो उसके लिए मुझे कुछ खर्च करना पड़ता है, अदरवाइज मेरा कोई एजेंडा नहीं होता ऐसे। तो इसके लिए मैं आपको बता दूंगा चार्जेस वगैरह, इसमें कल वीडियो ले आऊँगा, बहुत मिनिमल होगा यार, आपको देख के ही पता चला। एक तो ये है, ये आप देख लो और इस पर ज़रूर इनरोल करना, सभी क्वेश्चंस अप टू डेट होंगे, O M R sheet practice करोगे तो एग्जाम में ज़रूर हेल्प मिलेगी, वहाँ पर एग्जाम देने के बाद आपको ये चीज़ें नोटिस होंगी कि वो बेनिफिशियल था। सेकंड और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, और यहाँ पर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये चीज़ चाहिए कि नहीं, आपके कमेंट के बेसिस पे ही मैं स्टार्ट करूँगा। मैं चाहता हूं कि जितने भी JKSSB ने अभी तक एग्जाम करवाए, रिसेंट एग्जाम तीन चार सालों में जो भी एग्जाम दो सालों में मेनली हुए हैं JKSSB के, उनके जो जो सिलेबस आपके साथ मिलते हैं, आपको पता है जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, जनरल साइंस हो गया, जीके हो गया with special reference to India, computer हो गया, मैथ्स हो गया, ये सारा ही ऑलमोस्ट सेम ही होता है। तो मैं चाहता हूं कि वो जो पी वाई क्यूज़ हैं उन पी वाई क्यूज़ के मैराथन सेशन बनाऊं, मतलब क्वेश्चन पी वाई क्यूज़ के हों और एक्सप्लेनेशन मैं प्रोवाइड करूं जैसे मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूं। तो अगर आप इस तरह का इनिशिएटिव चाहते हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल जनरल साइंस का ये वाला मैराथन सेशन तो आ गया ना, ये क्वेश्चन मैंने खुद फ्रेम करे या कहीं से वेबसाइट से लिए वगैरह, बट अगले लेक्चर में मैं वो पी वाई क्यूज उठाऊँ, जनरल साइंस के इन टॉपिक से रिलेटेड जो भी JKSSB ने आज तक पूछा है वही क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस कराऊँ। ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि अगर आपको ऐसे P Y Q related sessions चाहिए तो आप मुझे आज ही कमेंट सेक्शन में लिखोगे और मैं ऐसे सेशन बनाना स्टार्ट कर दूंगा। फॉर एग्जांपल जनरल इंग्लिश के जो भी आपके टॉपिक हैं उनमें सेशन लाऊंगा, GK with special reference to Jammu Kashmir के रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनमें सेशन लाऊंगा, फिर इंडिया की जीके के जो क्वेश्चन आए हैं उनके रिलेटेड सेशन लाऊंगा। इस तरह से आपके सेशन जो है मैं चलता आपको करवाता रहूँगा। और कल से मैं स्टार्ट करूँगा, कोशिश करूँगा कल या परसों से एक दो दिनों में आपको जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के एक एक दिन का एक एक टॉपिक मॉर्निंग में टेलीग्राम में बता दूंगा, इवनिंग में उसके रिलेटेड आपको प्रैक्टिस करवा दूंगा, कुछ क्वेश्चन दूंगा, आप प्रैक्टिस करोगे और साथ में सोल्यूशन निकाल के इंपॉर्टेंट ट्रिक्स वगैरह आपके साथ शेयर कर दूंगा। आपका रिस्पॉन्स मेरे लिए मोटिवेशन होगा और मैं ये इनिशिएटिव करूंगा, अदरवाइज नहीं करूंगा। मैं आपको पहले ही क्लियर कट बता दूंगा। ये दोनों इनिशिएटिव, अभी मैंने ये मॉक टेस्ट लॉन्च भी नहीं करा, दोनों इनिशिएटिव आपके रिस्पॉन्स पे। फुल लेंथ मॉक टेस्ट के लिए मैंने पोल डाला था, आपका रिस्पॉन्स बहुत बढ़ चढ़ के आया तो आपके लिए स्टार्ट किया, आपके लिए ला रहा हूँ। अगर आप पी वाई क्यूज पे भी इस तरह से रिस्पॉन्स करेंगे तभी आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा, ठीक है।
और टेलीग्राम, इंस्टाग्राम वगैरह हैंडल सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको जरूर ज्वाइन करें। और यार देखो प्लेलिस्ट बनी हुई है ना यूट्यूब में, अब आप जाके देखो, सिर्फ ये एमसीक्यूज फॉर्मेट रिवीजन्स के लिए ही आपके लिए बनाए गए, तो अभी आपका टाइम भी रिवाइज करने का, तो रिवाइज करो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। I hope आपका लेक्चर आज का लेक्चर आपको पसंद आएगा। This is it for today and thank you so much for watching.